Oh, you make me wanna talk.
So hello what's up guys, कैसे सब लोग? सब बढ़िया है ना? तो फाइनली एक और नई वीडियो के साथ आ गए हम। तो गाइस आज की वीडियो जो होने वाली है वो होने वाली है Duke 390 BS6 model के top 3 features. तो आज उसके बारे में बात करेंगे और ये एक SAFETY FEATURES भी हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट नंबर से। सबसे पहले नंबर पर जो फीचर है इसका, वो फीचर है जब आप बाइक से गिर जाते हो, भगवान ना करे आप कभी गिरो, लेकिन KTM की बाइक से आप कहीं पे गिर जाते हो, आपकी बाइक गिर जाती है, नीचे ज़मीन पे लग जाती है, तो उसके बाद बाइक अपने आप ऑफ हो जाएगी। जैसे ज़मीन पे लगेगी उसके बाद बाइक अपने आप ऑफ हो जाएगी। और जब आप उसे सीधी करोगे और उसे स्टार्ट करने की कोशिश करोगे तो बाइक बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं होगी। आपको स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले बाइक की की को ऑफ करके फिर से ऑन करना पड़ेगा, या फिर आप जो इसमें किल स्विच लगा है उसको ऑफ करके फिर से ऑन करो, तब आपकी बाइक स्टार्ट होगी। तो ये मैं करके दिखाता हूँ ये कैसे वर्क करता है। सबसे पहले मुझे बाइक को स्टार्ट करना पड़ेगा और बाइक स्टार्ट होगी। मैं स्टैंड हटा देता हूँ ना, तो मैं इसे बाइक को जैसे नीचे रखूँगा, अगर नीचे नहीं होगी फिर भी ज़मीन से थोड़ा सा इतना सा भी ऊपर होगी तो फिर भी ये बाइक बंद हो जाएगी। तो मैं आपको करके दिखाता हूँ, देखना ये कैसा वर्क करता है। अपने आप ये बाइक बंद हो जाएगी, मैं किल स्विच कुछ बंद नहीं करूँगा, अपने आप बाइक बंद होगी। देखना, वन टू थ्री, देखो गाइस बाइक अपने आप बंद होगी, है ना। अब इसको मैं ऊपर करता हूँ, ये देखो अब बाइक अपने आप बंद होगी। अब मैं इसको स्टार्ट करके दिखाता हूँ। किल स्विच ऑन है, अब देखना स्टार्ट नहीं होगी, ये न्यूट्रल है, देख लो न्यूट्रल पे है। अब मैं स्टार्ट करूंगा, सीधे खड़ी की मैंने स्टार्ट की, हो रही है नहीं हो रही है। किल स्विच ऑफ करके मैं स्टार्ट करता हूँ, अब हो गई, देखो तो अब स्टार्ट हो चुकी है। ये इसका एक SAFETY फीचर है, बहुत सही है ये। आप एकदम से बाइक उठा के, आप जैसे अगर आप गिर गए हो तो ऐसा नहीं है कि आप सीधे उठे बाइक स्टार्ट किए निकल गए, तो आपको किल स्विच से भी आप कर सकते हो, या फिर आपकी आपकी जो बाइक में की है उसको ऑन ऑफ करके आप कर सकते हो।
किल स्विच ऑफ किया ऑन किया, उससे भी अगर आप करोगे तो ये फिर से स्टार्ट हो जाएगी, लेकिन जैसे आप उठाओगे और इसे स्टार्ट करने की कोशिश करोगे तो ये बिल्कुल नहीं होगी। तो काफ़ी अच्छा और काफ़ी सही ये सेफ्टी फीचर है। अब बात करते हैं इसके सेकंड फीचर के बारे में। तो इसका सेकंड फीचर है इसका साइड स्टैंड। अब बहुत बार होता है गाइस कि जब आप कहीं पे बाइक लेके जा रहे हो तो आप भूल जाते हो साइड स्टैंड को ऊपर करना, और उसकी वजह से आप कहीं अगर आप टर्न पे अब आप कहीं मुड़ रहे हो तो वहाँ पे आपका साइड स्टैंड नीचे लग जाता है और आप आप गिर भी जाते हो कई बार। तो मैं आपको एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ कि बहुत से लोगों ने कमेंट किया था कि भाई आपका बाइक का स्टैंड लगा हुआ है फिर आपकी बाइक स्टार्ट कैसे होगी। तो मैं आपको बता दूं कि बाइक तो स्टार्ट हो जाती है गाइस, लेकिन इसमें क्या है कि जब आप स्टैंड लगा है और आप, आप फर्स्ट गियर जब डालोगे तो बाइक आगे नहीं बढ़ेगी, बाइक अपने आप ऑफ हो जाएगी। अगर ऐसा होता कि जैसे साइड स्टैंड लगा है और आप स्टार्ट करने की कोशिश कर रहे हो, बाइक स्टार्ट नहीं हो रही, तो वैसे तो फिर क्या ही फ़ायदा फिर बाइक का। आप ऐसे स्टार्ट करके ऐसे बाइक को थोड़ी देर ऐसे रख नहीं सकते, आपको बाइक के ऊपर बैठना ही पड़ेगा, साइड स्टैंड हटाना पड़ेगा, तो वो फीचर्स का फिर क्या फ़ायदा। तो गियर वाला ये काफ़ी सही है कि गियर डालने के बाद बाइक बंद हो, तो जैसे मान लो आपने बाइक कहीं गलती से खड़ी की है साइड में, कोई बच्चा आया तो उसने गियर डाल दी गलती से, तो बाइक आगे नहीं जाएगी। ऐसे नॉर्मल बाइक में क्या होता है, गियर डाल दे बाइक निकल जाती है, तो इसमें बाइक आगे नहीं जाएगी, आपकी बाइक वहीं भी बंद हो जाएगी। तो ये सेफ्टी फीचर है। आपको एक बार इसको भी करके दिखाता हूँ कि ये वर्क कैसे करता है। देखो साइड स्टैंड लगा हुआ है और बाइक स्टार्ट कर दी मैंने, बाइक तो स्टार्ट हो गई। बाइक बंद कब होगी गाइस, जब मैं गियर डालूंगा। जैसे मैं गियर डालूंगा बाइक ऑफ हो जाएगी। तो यहाँ पे देख लेना, कोई कुछ नहीं कर रहा है, मैं बस गियर डालता हूँ, वन टू, यह देखो फर्स्ट गियर डाला, बाइक अपने आप ऑफ हो गई। तो काफ़ी सही फीचर है, आप गलती से भी ऐसे गिर नहीं सकते। आप कभी भी साइड स्टैंड, अगर यहाँ पे सेंसर होता है, इस साइड स्टैंड का सेंसर होता है, तो वो सेंस करके बता देता है, उससे पता चल जाता है कि बाइक को भी साइड स्टैंड नीचे लगा है, तो आप पहले साइड स्टैंड को ऊपर करिए फिर बाइक आगे बढ़ेगी। तो यहाँ पे भी वार्निंग आ जाती है, ये देखो साइड स्टैंड डाउन, तो अब ये स्टार्ट नहीं होगी। ये देखो अब स्टार्ट कर रहा हूँ, नहीं होगी। किल स्विच ऑफ किया, ऑन किया, साइड स्टैंड का ये आया और स्टार्ट नहीं होगी। देखो अब मुझे न्यूट्रल करना पड़ेगा, ये की मैंने न्यूट्रल, न्यूट्रल होगी, अब स्टार्ट होगी। ये देखो, तो ये है काफ़ी सही सेफ्टी, तो काफ़ी सही सेफ्टी फीचर है ये भी। और ये सेकंड नंबर पे रखा मैंने इसको बिकॉज़ बहुत मदद मेरे साथ दो या तीन बार हुआ है, तो कभी कभी भूल जाता हूँ मैं, तो गियर डाल देता हूँ तो फिर पता चलता है साइड स्टैंड नीचे है। तो अगर ऐसा नहीं होता कि ये, ये सेफ्टी फीचर नहीं होता तो पता नहीं कितनी बार गिर जाना था मैंने। तो काफ़ी सही लगा मुझे ये। ये था इसका सेकंड सेफ्टी फीचर। तो गाइज़ इसका जो फाइनल और थर्ड इसका फीचर है वो है इसकी एलईडी हेडलाइट। जो इसकी एलईडी हेडलाइट है, तो इसकी एलईडी हेडलाइट अगर आप चलते चलते रात को मान लो आपकी बाइक एकदम से बंद हो गई तो आपकी हेडलाइट फिर भी ऑन रहेगी जब तक आप उसको फिर से ऑन नहीं करते। तो अगर चलते चलते आप अपनी बाइक की की निकाल को निकाल के जेब में भी डालोगे फिर भी आपकी बाइक की जो हेडलाइट है वो ऑन रहेगी। तो काफ़ी अच्छा फीचर है। तो आपको मैं दिखाता हूँ ये कैसे वर्क करता है। तो अभी हेडलाइट इसकी ऑन है, देखो ये ऑफ ऑन, तो ऑन है इसकी हेडलाइट। तो यहाँ से ट्राई करेंगे तो काफ़ी अच्छा सेफ्टी फीचर है। तो आपको दिखाता हूँ ये वर्क कैसे करते हैं। ओके, तो देखो बाइक चल रही है अभी, और अब मैं किल स्विच ऑफ नहीं करूँगा। बाइक की लाइट ऑन है अभी, ये देखो हेडलाइट ऑन है इसकी। तो अभी मैं की निकाल के सीधे हाथ में ले लेता हूँ। बाइक ऑफ हो चुकी है और अभी मैं आपको आगे रुक कर दिखाता हूँ कि इसकी लाइट ऑन है या नहीं। धूप में इतना अच्छा दिखाई नहीं देगी लाइट, तो यहाँ पे खड़े होते हैं, ये सही है जगह। तो इसकी लाइट अभी भी ऑन होगी, ये देखो मैंने कहा था ना इसकी लाइट अभी भी ऑन है और ये ऐसे ही ऑन रहती है। अभी क्या है गाइस कि इसकी हेडलाइट को हम अभी यहाँ से भी कंट्रोल नहीं कर सकते। ये देखो डाउन अप डाउन अप, ये देखो लाइट कोई वर्क नहीं कर रही। अभी हमारे हाथ से तो कंट्रोल जा चुका है। अभी ये तभी ऑन होगी जब मैं इसमें की ऑन करूँगा। तो देखना ये दो, ये जो अभी दो जली हैं, ये वाली ऊपर वाली, अब दो चार और जल जाएंगी नीचे की जैसे ही मैं ऑन करूँगा। वन टू थ्री, ये देखो जली ना। तो अभी कंट्रोल हमारे हाथ में आ चुका है, ये देखो। तो ये फीचर भी काफ़ी सही है और काफ़ी अच्छा लगा मुझे।
ये तभी आपको काम में आएगा जब आपकी बाइक एकदम से चलते चलते आप नाइट में जा रहे हो, एकदम से चलते चलते आपकी बाइक ऑफ हो जाती है, बिल्कुल डिस्प्ले जो है वो बिल्कुल ऑफ हो जाती है, तो आपकी हेडलाइट फिर भी ऑन रहेगी जब तक आपकी बाइक फिर से स्टार्ट ना हो। तो गाइज़ ये थे इसके टॉप थ्री बेस्ट फीचर जो मैंने आपको बताए। तो ये मेरी लिस्ट में तीन ऐसे फीचर हैं जो मुझे काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस किए इन्होंने, काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे मुझे। तो मैंने सोचा कि आपको भी ये बता दूं। तो मैंने हेडलाइट पे भी पहले वीडियो बनाई है एक सेपरेट, तो मैं यहाँ ऊपर आई बटन पे दे दूँगा, वहाँ पे देख लेना। तो आई होप आपको गाइज़ ये वाली वीडियो अच्छी लगी अभी। तो वीडियो अच्छी लगी गाइज़ तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो मिलता हूँ आपसे मैं नेक्स्ट वीडियो में, किसी और वीडियो में मिलेंगे। बाय बाय। लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाय।